गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में chapter number five from Monopoly class 1 के the wolf and sheep's skin के एक्सप्लेनेशन को समझेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और हाँ, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Once upon a time there was a wolf in a village. एक समय की बात है, एक गांव था जहाँ पे एक भेड़िया रहता था। वोल्फ का मतलब भेड़िया होता है। One night wolf was walking in the village. और एक रात वो भेड़िया गांव में इधर उधर टहल रहा था, घूम रहा था। He found a sheep's skin spread on the ground. तो उसने क्या देखा कि एक जो भेड़ होता है, शीप का मतलब भेड़, उसका जो स्किन है वहाँ पे ग्राउंड पे पड़ा हुआ था। ठीक है। ही थॉट, उसने सोचा, if I wear the skin and get mixed up in the group of sheep the shepherd will not suspect me. और अगर मैं इस शीप के स्किन को अगर पहन लेता हूँ खुद पे, तो जो शेफर्ड होते हैं, जो चरवाहा होते हैं, वो मुझे आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे। At night I will kill a fat and healthy sheep and then take him away with me. और रात को क्या करूँगा, उसी ग्रुप से एक भेड़ को यानी कि शीप को मतलब मार के और अपने साथ ले जाऊंगा जंगल पे और आराम से खा सकता हूँ। The wolf covered himself with the sheep skin and got mixed up with a group of sheep. और लास्ट में फाइनली उसने वैसा ही किया, अब खुद पहन लिया और फिर उसके बाद उसने क्या किया कि उस ग्रुप में मिल गया, शिप के ग्रुप में। As wolf had expected the shepherd took him as a sheep. और जैसा सोचा था शेफर्ड ने वैसा ही किया, इसे नहीं पहचाना। Shepherd shut the wolf with the group of sheep in the sheep pen. देखिए क्या किया शेफर्ड ने, उसे भेड़ जो भे, भेड़ के बाड़ा होता है जिसमें भेड़ों को बांधा जाता है, वहाँ पे साथ में इसे भी रख दिया। The wolf was waiting for the night. और वॉल्फ रात का वेट करने लगा, रात होने का। The shepherd had a feast that night. तो शेफर्ड एक पार्टी में जाना था रात को, तो he sent a servant to fetch a fat sheep. तो क्या किया उसने, भेजा कि एक मोटा सा जो भेड़ है अपने नौकर को भेजा कि ले आइए वहाँ से बाड़े से। The servant saw the sheep skin covered wolf by chance and picked him. देखा मोटा सा शिप जो भेड़ जो था, भेड़िया के रूप में आया था, भेड़िया जो आया था भेड़ के रूप में, उसे पकड़ लिया उस नौकर ने कि आज को ही काटेंगे रात में। That night the guest had the wolf for supper. और उस रात को जो पार्टी सेलिब्रेट हुआ गेस्ट के रूप में, वो वॉल्फ का हुआ। ठीक है, तो ये था story. Thank you for watching the video.